So hey guys, how are you? Hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के video में मैं आपको बताऊंगा कि engineering ke baad job न मिलने का असली कारण क्या है, क्या मेन रीज़न है, क्या क्या मेन इशू है जिसकी वजह से engineering ke baad job नहीं mil raha है। गाइस, एक बड़ा रीज़न और बड़ी बात है, मैं आपको क्लियर करूंगा कि engineering ke baad job kyu nahe mil रही है। भाई आप देखो, बहुत सारे लोग बीटेक कर रहे हो, बहुत सारे लोग पॉलिटेक्निक कर रहे हो, बहुत सारे लोग आईटीआई कर रहे हो, लेकिन एग्जैक्टली आपको पता नहीं है कि भाई आप जहां से पढ़ाई कर रहे हो, सबसे बड़ा मेन रीजन मैं बता दूं कॉलेज है। हमारा क्या डिसीजन होता है कि चलो हमें इंजीनियरिंग करना है, फिर हम सोचते हैं कि चलो बेस्ट कॉलेज में एडमिशन लेते हैं। हम प्लान तो कर लेते हैं बेस्ट कॉलेज में एडमिशन लेने का, लेकिन उस प्लान को एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं। मतलब कहने का ये है कि भाई अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में हमारा एडमिशन ही नहीं होता है, और अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में जब एडमिशन नहीं होगा तो हमारा कैंपस नहीं होता, हमारी पढ़ाई नहीं सही होती है और हम जो जॉब नहीं मिलती है। एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में न जाना। दूसरा, कभी कभार क्या होता है, हम आईआईटीएन को भी देखते हैं, आईआईटी तक पहुंच जाते हैं, आईआईटी में एडमिशन हो जाता है, फिर फुल ऑन मस्ती करना शुरू, आईआईटी में फेल होते हैं, बैक लगती है और किसी तरह फाइनल ईयर पास आउट होते हैं, फिर कैंपस में जाते हैं, वहाँ भी प्लेसमेंट नहीं होता है। लेकिन आईआईटी की डिग्री में इतना पावर है गाइस, इतना पावर है कि आईआईटीज भाई आ, कहीं भी चले जाए इंटरव्यू के लिए, दो चार दस इंटरव्यू में उनकी जॉब, अच्छी जॉब उनको मिल जाएगी। क्योंकि एक माइंडसेट होता है कि भाई कुछ तो बात थी तभी इसने आईआईटी क्रैक किया है, अगर कुछ बात न होती तो शायद ये आईआईटी नहीं क्रैक करता। तो उसी तरह मैं आपको बता दूं कि आप अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में जाओ, आज के टाइम में डिग्री ज़्यादा वैल्यू नहीं करती है, चाहे आप पॉलिटेक्निक हो चाहे बीटेक हो, उतना मैटर नहीं करता। आप कितने स्किल्ड हो, कितना जिस कंपनी के लिए काम करने जा रहे हो, जिस कंपनी के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हो, उस कंपनी के बारे में कितना नॉलेज है, कितना आप उस कंपनी के बारे में जानते हो, उस कंपनी को आपसे कितना बेनिफिट हो पाएगा। रिजल्ट ओरिएंटेड होना चाहिए। पता है, बहुत सारी चीज़ें पिछले 10-11 सालों में चेंज हुई। रिजल्ट ओरिएंटेड होना चाहिए, कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए, स्किल होना चाहिए कि जैसे मान लीजिए सॉफ्टवेयर लाइन में जा रहे हैं तो अभी एआई टेक्नोलॉजी चल रही है उसके बारे में पता होना चाहिए, ऑटोमोबाइल में जा रहे हैं तो इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में पता होना चाहिए, आईओटी के बारे में पता होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स में जा रहे हैं तो सर्किट डिजाइनिंग एंड पीसीबी के बारे में पता होना चाहिए। इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट जोन है इंजीनियरिंग के, तो अपने स्किल को ब्रश अप करना पड़ेगा। पहले 10 साल पहले जो स्किल है वो अब नहीं चल पाएगी। मैं आपको 100% क्लियर बोल रहा हूँ, 10 साल पहले जो स्किल थी वो नहीं चल पाएगी। मैक्सिमम इंजीनियर यही मार खा जाते हैं कि भाई वो अपनी स्किल को डेवलप नहीं करते हैं। इंजीनियरिंग एक ऐसा सेक्टर है गाइस, हमेशा हमेशा एंड हमेशा आपको अपनी स्किल डेवलप करनी पड़ेगी, स्किल पे काम करनी पड़ेगी। जब तक स्किल डेवलप नहीं करोगे, स्किल डेवलपमेंट में काम नहीं करोगे, शायद आपका करियर आगे नहीं बढ़ेगा, शायद आपका फ्यूचर आगे नहीं बढ़ेगा, शायद उस लेवल पे आप नहीं पहुंच पाओगे। तो दो रीज़न, एक मेन है कॉलेज कि भाई गलत कॉलेज में एडमिशन लेना, दूसरा गलत ब्रांच में एडमिशन ले लेना, तीसरा है अपनी स्किल पे काम न करना।
इन तीनों चीज़ों पे जिसने भी कमांड कर लिया, चाहे आप टायर थर्ड इंजीनियरिंग कॉलेज में भी होगे, अगर आप के अंदर स्किल है, आपके अंदर नॉलेज है। मैंने कई सारे ऐसे टायर थर्ड इंजीनियरिंग कॉलेज के स्टूडेंट को भी देखा है कि अच्छी मेहनत, अच्छा नॉलेज रखते हैं और अच्छी जगह प्लेस्ड हो जाते हैं। अब ऑफ देखो कैंपस प्लेसमेंट ना हो तो ठीक है, इट्स ओके, लेकिन अब ऑफ कैंपस भी आपके पास इतना अपॉर्चुनिटी है, डिजिटलाइजेशन है, इतनी वेबसाइटें हैं, नौकरी डॉट कॉम, लिंक्डइन, बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े पोर्टल्स हैं जो जॉब देने के लिए इच्छुक हैं कि भाई आप अपनी स्किल को बढ़ाइए, हम जॉब देंगे। अब तो पहले कंपनियां जो कोर्स कराती थी, बहुत सारे इंस्टीट्यूट होते थे, वो कहते थे सिर्फ हम कोर्स करा देंगे, जॉब लेना आपकी गारंटी। अब वो ये भी कहते हैं कि नहीं भाई हम जॉब भी देंगे, अब हमारा काम है जॉब देना, तभी स्टूडेंट एडमिशन भी लेते हैं कि भाई सिर्फ पढ़ने से क्या होगा, जॉब भी चाहिए। तो जिस तरह से हर जगह माइंडसेट चेंज हो रहा है, उसी तरह इंजीनियरिंग सेक्टर में भी आपको अपने दिमाग को, अपने माइंडसेट को चेंज करने की ज़रूरत है। जब तक आप उस माइंडसेट के साथ काम नहीं करोगे ना, आगे नहीं बढ़ पाओगे, आपका करियर स्टॉप हो जाएगा, मतलब आगे बढ़ने से पहले स्टॉप हो जाएगा। तो you need to work on this कि आप भाई अपने skill development and all the things पे काम करना पड़ेगा। जब स्किल डेवलपमेंट और, और सारी चीज़ों पे काम करोगे, धीरे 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 आपका करियर का ग्राफ आगे बढ़ता ही जाएगा। वीडियो में इतना ही। होप गाइस वीडियो आपको पसंद आएगा। जो लोग Telegram पे वहां पे भी जाके ज्वाइन करें, जिनको भी मेरे से बात करनी है, करियर काउंसलिंग चाहिए, हमने लिंक डिस्क्रिप्शन दिया, कमेंट में पिन कर दे रहे हैं, जा करके वहां पे डायरेक्टली उस लिंक के थ्रू हमसे बात कर सकते हैं, करियर से रिलेटेड कोई भी दिक्कत हो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.